नमस्ते दोस्तों। दोस्तों अगर आप ऐप डाउनलोड करने के लिए अपने play store में कोई भी ईमेल डालना चाहते हैं, मगर जब आप ईमेल ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको Work email लिख के आता है। तो दोस्तों आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं या आपको पता नहीं है कि Work email क्या होता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, Work email कोई स्पेशल ईमेल नहीं होता है। जो ईमेल आप लोग बना के रखे हैं या नॉर्मल ईमेल को ही आप यहाँ पर डालेंगे। और दोस्तों नीचे फॉरगेट ईमेल लिखा है, उससे भी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे नॉर्मल ईमेल डाल देंगे और उसका पासवर्ड डाल देंगे तो यह हो जाएगा, मतलब आपका play store ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों आइए आपको इसमें हम दिखाते हैं कि Work email पे हमने एक ईमेल पहले से बना के रखा था, उसको डाल दिए हैं। दोस्तों अगर आपको ईमेल बनाना नहीं आता है या आप योगी या मोदी मोबाइल में ऐप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो दोस्तों आपको एक बड़ी वीडियो भी मिल जाएगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है या लास्ट में आपको इन स्क्रीन पे मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ईमेल नहीं बनाने आता तो उस वीडियो को देख लीजिए। और दोस्तों अगर आपको ईमेल बनाने आता है तो आप गूगल क्रोम पर ईमेल बना के यहाँ Work email की जगह डाल सकते हैं, या आपके पास कोई पुराना ईमेल है तो उसे भी आप यहाँ Work email की जगह डाल सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसमें एक पुराना ईमेल डाल दिया है जो कि हमने पहले बनाया था। अब उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों आपसे पासवर्ड मांगेगा, मतलब जो ईमेल आपने बनाया उसका पासवर्ड बना डालना होगा। तो यहाँ पर हमने पासवर्ड डाल को उसको नेक्स्ट कर दिया है। अब दोस्तों थोड़ा समय लगेगा, आप देखिएगा। फिर उसके सामने उसके बाद आपको इस तरह आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अगर बैकअप लेना है तो यस करिए या नो कर दीजिए इधर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप I agree touch कर दीजिए। अब दोस्तों उसके बाद थोड़ा वेट करिएगा, थोड़ा समय लगता है इसमें। अब दोस्तों आपका ईमेल इसमें ले रहा है, देखिए ईमेल ले चुका है, मगर ऐप डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर टच करना होगा। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर टच करना होगा और फिर जो आपने ईमेल बनाया वहाँ पर टच करना होगा। अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ फिर आपको एक्सेप्ट करना होगा। अब दोस्तों इसके बाद आप अपने मोबाइल में आराम से कोई भी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे ऐप आपके आ गए हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।